हाँ भाई, क्या हाल दादा, कैसे हैं सब लोग? चलो बहुत बढ़िया, बहुत मस्त। तो फिर से दादा मिलने का समय आ गया, फिर से कुछ चीजों को डिस्कस करने का समय आ गया दादा, है ना। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको ये कहा था कि हम जरूर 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 डिस्कस करेंगे रेंज प्रॉब्लम्स के बारे में, कुछ क्रिटिकल ऐसी चीजें जिसमें बच्चा हमेशा फंसता है, हमेशा बोलता है कि अरे यार समस्या आ रही है, चीजें ऐसी हो रही हैं। तो उस चैप्टर की बातें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बढ़िया सी गहरी सी सांस ले लो और खड़े हो जाओ दादा मैदान में, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश, ताकि थोड़ा सा कुछ अच्छा कर पाए, मजेदार कर पाए, मेहनती वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा कर पाए दादा, है ना। एंड एक और काम कर देना कि इस वीडियो को फटाफट फटाफट शेयर जरूर कर देना। अब तुम बोलो ये आदमी शेयर क्यों करवाता है यार, जरूरत क्या है? <laughs> जरूरत है, जरूरत ये है कि आ, ये चीज उन जरूरतमंदों के पास पहुंच सकती है जिनको वाकई इसकी जरूरत है, और उस लिए वो तुम्हें थोड़ा thank you भी कहेंगे। तो ये सब काम आपको जरूर करना है दादा सबको, राइट। तो स्टार्ट करते हैं, बढ़िया सी अच्छी सी गहरी सी सांस लेकर चीजों के बारे में सोचते हैं, कुछ कमेंट करते हैं, कुछ बताते हैं उसके बारे में। तो दादा आज की हमारी कहानी का जो उद्देश्य है, आज हम जिस चीज पे कहानी कहेंगे, आज हम जिस चीज के बारे में डिस्कस करेंगे, वो कॉन्सेप्ट है इनइक्वालिटीज। अच्छा, ये क्या नाटक है सर? दादा दुनिया का सबसे प्यारा कॉन्सेप्ट इनइक्वालिटीज कह लो या रेंज प्रॉब्लम कह लो। रेंज में सबसे ज्यादा स्टार्ट या सबसे ज्यादा कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला कॉन्सेप्ट इनइक्वालिटीज। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दादा समय आने दो, पक्का आपको बताऊंगा मैं, और वैसा हम यहां पर करने वाले हैं और उसके बारे में बोलने वाले हैं, राइट। चलो तो बढ़िया से फ्रेश फ्रेश, थोड़ी एनर्जेटिक, मस्त तरीके से दादा आ जाओ, देखते हैं इनइक्वालिटीज के बारे में, रेंज के बारे में, उन छोटी से सारी बड़ी समस्याओं को कंट्रोल करेंगे। जो जो चैप्टर्स हमने यहां पर डन करे हैं उन सारे चैप्टर्स के बारे में डिस्कस करने की बात करेंगे इस चैप्टर के थ्रू। चलो दादा, तो इनइक्वालिटीज ये लो महाराज। चलो देखते हैं कैसे कैसे क्या सीन हो सकता है। अच्छा तो देखो, जब तक इनइक्वालिटीज और इक्वल की जो कहानी है ना, जब जब इसका इस्तेमाल क्या है, इनइक्वालिटीज की जरूरत कहां पे आती है, इनइक्वालिटीज जो शब्द है बेटा, इनइक्वालिटीज ये जो वर्ड है बेटा, ये अपने आप में बहुत मजेदार वर्ड है। अब तक हम इक्वल पे काम कर रहे थे, अब तक हम एक चीज पे काम कर रहे थे, अब हम करोड़ों चीजों को एक साथ डील करने की कोशिश करेंगे।
जैसे मैं तुमसे कहूं दादा कि मेरे पास कोई भी एक फंक्शन है एफ जिसका नाम है साइन एक्स, क्योंकि साइन के बारे में आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं महाराज, तो हम छोटी बात करेंगे, छोटे तरीके से देखेंगे, माइनस से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये दादा अपना प्रयास रहेगा बिल्कुल। तो सर अगर मैं आपसे बोलूं कि इस फंक्शन की सबसे बड़ी वैल्यू क्या है दादा, ये एक मशीन है और इस मशीन का नाम है साइन। इस मशीन को दादा यहां से इनपुट दिया जा रहा है, यहां से कुछ डाला जा रहा है इनपुट, तो मुझे बता सकते हैं कि बाहर क्या-क्या निकलेगा? सर बिल्कुल, क्यों नहीं बता सकते, अभी हमने रिसेंटली ट्रिगो पढ़ा है, ट्रिग्नोमेट्री के बारे में हमने कुछ बातें पढ़ी हैं और सर बिल्कुल हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है कि इसके बारे में क्या-क्या कह सकते हैं। सर यहां से आंसर जो है ना कुछ भी निकल सकता है, लेकिन आंसर कभी माइनस वन और वन के बीच में ही निकलेगा। इसकी सबसे बड़ी जो वैल्यू है, अब कहीं ना कहीं हम मशीन की रेंज के बारे में कमेंट करने जा रहे हैं। रेंज और मशीन कुछ भी हो सकती है दादा। मेरा माइक मशीन है, मैं सांस ले रहा हूं तो जो फंक्शनिंग मेरे अंदर ही हो रही है, जो फंक्शनिंग कर रही है वो भी एक मशीन है। आप जिस वीडियो के थ्रू मुझे देख रहे हैं ये भी एक मशीन है। तो रेंज का मतलब होता है दादा कि अब आपकी जो मशीन है वो पर्टिकुलर क्या-क्या आउटपुट दे रही है, कैसे कैसे आपको बता रही है दादा। तो मशीन में यहां पर हम कह सकते हैं कि साइन की सबसे मैक्सिमम वैल्यू जो है, मैक्स वैल्यू वो कितनी है? वन। मिनिमम वैल्यू कितनी है रे sir? Minimum value minus one, this is minimum. तो रेंज का मतलब ही होता है छोटे से बड़ा। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, रेंज का मतलब ही है दादा एक रेंज पे काम करना, एक मिनिमम एंड मैक्सिमम पे काम करना कि भैया यहां से यहां तक आपका काम हो सकता है। तो रेंज अगेन जैसा कि मैंने बताया था, जब रेंज की बात आती है तो दादा यहां पर जैसे मैं बोलूंगा कि इस फंक्शन की रेंज क्या है, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा कि सर रेंज का मतलब होता है, अगर हम ग्राफ की बात करें, ग्राफ की बात करें, एक्स वाई प्लेन की बात करें, तो सर नीचे से ऊपर देखना है मुझे वाई एक्सिस को, बस यहां से महाराज देखना है आपको। जैसे ये जो लाइन है बेटा, ये y equal to minus one line है और ये y equal to one line है, यानी कि आपका पूरा ग्राफ साइन एक्स का इन दोनों लाइन के बीच में बनेगा। That is the meaning of range. Sir range में इनइक्वालिटी कैसे आ गया, कैसी बात कर रहे हो आप यार? बिल्कुल दादा आने वाला है, आपके सामने आएगा महाराज, देखिए आप। अरे सर बता दो ना। बिल्कुल दादा, ये जो मैंने बोला है ना मिनिमम एंड मैक्सिमम, तो आपकी जो मशीन थी साइन, उसी साइन को मैं कह सकता हूं कि मेरा जो साइन है, इनपुट कुछ भी दो, this is like a input.
इनपुट कुछ भी दो महाराज, आंसर आएगा मैक्सिमम वन और मिनिमम माइनस वन, यानी कि साइन का आंसर माइनस वन और वन के बीच में आने वाला है। गुरु समझते नहीं हो बात को यार। Sir what is this sign, ये साइन क्या है, ये साइन क्या है सर, ये थोड़ा बताना चाहेंगे बेटा। इसी को बोलते हैं इनइक्वलिटीज। तो इनइक्वलिटीज अपने आप में वो चीज है जो एक डेटा को कंप्लीटली कवर करती है। जैसे मैंने कहा कि सौ से बड़े नंबर्स को लिखिए, समझना बात अच्छे से, सौ से सारे बड़े नंबर्स को लिखिए, नंबर्स मींस रियल नंबर हो गया। अब एक तरीका हो गया कि लिखते जाओ 100.1, 100.2, 100.116, 200, 250, 500, 5 करोड़। एक तरीका, एक चालाक आदमी मैदान में आता है कि सर मैं नहीं लिखूँगा, मैं आपको कुछ दूँगा, आप अपने आप लिख लेना। जैसे दादा मैं आपसे बोलूं, मैंने कहा कि लेट नंबर है अपने पास x और मैंने कह दिया कि x ग्रेटर देन 100, तो that is the sign of inequality. तो बोलते हैं इनइक्वलिटी का साइन। और इनइक्वलिटी का मतलब यह है कि एक पूरे कंप्लीट डेटा को छोटी सी बात में स्टोर करना। तो रियल लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ा सर इससे? बिल्कुल जैसा कि आप देख सकते हैं करोड़ों वैल्यू फॉर ऑल, ये सब जानते हैं, for all x belongs to real number, यानी एक्स की करोड़ों वैल्यूज को सेटिस्फाई कर गई, लेकिन इतने से में काम हो गया सर। अगर हम लिखने बैठते तो कम से कम दस हजार कॉपी भर जाएँगी, बात नहीं बनेगी। वाह यार ये सही है सर, मतलब इतना फायदेमंद, हाँ वाकई मजेदार है बिल्कुल। जब चीजों को थोड़ा आप विजुअलाइजेशन के साथ देखेंगे ना, प्रैक्टिकली देखेंगे, तो चीजें आपके लिए आसान हो जाएँगी महाराज। और इसी वर्ड के साथ, इसी कहानी के साथ दुनिया में कदम रखता है इनइक्वलिटी वर्ड। और इस इनइक्वलिटी की कहानी आज हम समझेंगे, रेंज से जोड़ने की कोशिश करेंगे और इस पर ढेर सारे कमेंट दादा हम करेंगे। चलो तो थोड़ा थोड़ा दादा देखेंगे अपन इनइक्वलिटी पे क्या क्या बोला जा सकता है। सर बिल्कुल देखो, देख लेते हैं सर। जैसे बेटा मैं आपसे बोलूं, छोटी छोटी पहले हम चर्चा करना चाह रहे हैं दादा। मैंने आपसे कहा कि यदि ए छोटा है बी से, देन ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, इनके बीच में क्या साइन आएगा? अब तुम फंस गए सर, ये तुम बोलो सर ये आदमी बहुत छोटी चीजें कराता है। नहीं रे, मैथमेटिक्स जो है ना छोटी चीजों का ही गेम है। मैंने हमेशा बोला है, जब माइंड में कहानी सेट हो जाती है ना तो बड़ी प्रॉब्लम फिर ज्यादा बड़ी नहीं लगती। हाँ थोड़ा प्रैक्टिस का गेम है, हो जाएगा काम। नहीं, ये ठीक है सर, ये सही कह रहे हो सर आप, बिल्कुल, मतलब आपने सटीक बात बोली सर, मतलब ये वाकई सही है, है ना। तो दादा हाँ सर एक सेकंड, सबसे पहले हमें ये कौन बताएगा कि ए और बी क्या है यहां पर? बात तो सही है यार सर, मैंने ए की वैल्यू पांच ले ली, बी की वैल्यू छह ले ली, काम कर रहा है, मतलब ये साइन लगा सकता हूं मैं, क्योंकि पांच छोटा है छह से और पच्चीस छोटा होगा छत्तीस से, सर कोई दिक्कत नहीं, काम कर रहा है।
सर ए की वैल्यू मैंने माइनस का तीन ले लिया, बी की वैल्यू मैंने माइनस का दो ले लिया और स्क्वायर करेंगे, सर काम नहीं कर रहा यार, ये गड़बड़ हो गया। सर अगर ए की वैल्यू मैंने कहा माइनस तीन और माइनस दो, this is true, but square करेंगे तो नौ और चार, यानी उल्टा साइन हो गया। तो सर साइन ये वाला भी आ रहा है, ये वाला भी आ रहा है, तो, तो ठीक है सर, हम ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है जब तक हमें कोई क्लियर नहीं बताएगा कि आपके ए और बी हैं क्या, तब तक हम कुछ नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। तो फिर तो इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, नो कमेंट, नो कमेंट। नहीं ये सही है सर, ये ठीक है यार दादा, हाँ तो दादा इतने से ही बोलना है, छोटी छोटी चीजों से ही बहुत सारे चीजों का जन्म होता है महाराज। जैसे अब इसका फायदा क्या उठाएँगे, जब थोड़े से तुम बड़े हो गए, समझदार हो गए और बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। जैसे यहां पर लिखा हुआ है बेटा x माइनस टू और यहां लिखा हुआ है लेस देन एक्स, समझना बात अच्छे से, या टू एक्स लिखा है या टू एक्स स्क्वायर लिखा है, ये लो। अब किसी इंसान ने कहा कि x माइनस टू का होल स्क्वायर और टू एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये साइन ऐसा ही आएगा, नो कमेंट, कुछ नहीं कह सकते जब तक हमें अननोन के बारे में कोई नहीं बताएगा, मैं कुछ भी कमेंट नहीं कर सकता। दादा प्रैक्टिकली समझने का चीजों को लाइफ से जोड़ो, बात बन जाएगी आपकी। ओके तो सर क्या करना चाहिए यार महाराज, कुछ भी जरूरत नहीं है ज्यादा दिमाग लगाने की, नो कमेंट मतलब नो कमेंट, जब क्वेश्चन आएगा तो देखेंगे सर आगे अपन। ठीक है सर, मैं थोड़ा ज्यादा ज्यादा लिख रहा हूँ, लाइन वाइन खींच लेते हैं रे, है ना, हाँ ठीक है, थोड़ा सा सही हो जाएगा काम। दादा अब यदि किसी ने कहा कि if a upon b less than one then cross multiply कर दो, ए छोटा होगा बी से, यानी सर आपने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया, दिस इज ट्रू और फॉल्स, पता नहीं या फिर पता नहीं। महाराज क्या कहना चाहोगे आप? देखो सर, जैसा कि आपने बताया कि मैथमेटिक्स में जब भी अननोन आते हैं, सर मुझे नहीं पता कि एक्स क्या है, मुझे नहीं पता कि ए क्या है, मुझे नहीं पता कि बी क्या है, जब तक कोई इंसान इसको क्लियर नहीं करेगा सर मैं कुछ भी कमेंट नहीं कर सकता। अच्छा देखते हैं अब, क्योंकि हमें समय मिल गया थ्योरी खोजने का, तो लगाते हैं दिमाग भरपूर। तो सर लेट, मैंने ए की वैल्यू ले ली सर दो बटा तीन, जो कि छोटा एक से, एक से छोटा है, तो सर क्रॉस मल्टीप्लाई काम कर रहा है, यहां तो काम कर रहा है सर, यस वाह स्वाद, यहां तो काम कर रहा है सर। मैंने भी लिया चार बटा पांच लेस देन एक, चार लेस देन पांच, ये भी काम कर रहा है, यस। अच्छा सर, सर मैंने ले लिया यहां पर माइनस का one upon two less than one, थोड़ा गड़बड़ है सर। अब सबसे पहले अगर दो का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो minus one less than two, sir ये अब भी ट्रू है, लेकिन सर कई चालाक लोग धरती पे होते हैं सर, आप तो जानते ही हैं। अगर इसको वन अपॉन माइनस टू कर दिया मैंने और लेस देन वन कर दिया, देन वन माइनस टू, ये तो फॉल्स हो गया सर, एफ आ गया। तो सर इस पूरी कहानी से एक सीख हमें मिल रही है जो हम अपनी आंखों से देख पा रहे हैं सर, वो सीख ये है कि सर डिनोमिनेटर का क्रॉस मल्टीप्लाई तभी हो सकता है जब चीजें पॉजिटिव हो। देख लो, जब चीजें पॉजिटिव हो, वाह, यानी कि सर हम कह सकते हैं कि ए अपॉन बी वन से छोटा है और ये sir then A less than B हो सकता है। कब? Only when, only when B is positive. अरे वाह, यानी डिनोमिनेटर शुड बी पॉजिटिव। समझते नहीं हो बात को गुरु आप? नहीं ठीक है सर, ये बात बन गई। तो देखो आंखों से छोटी छोटी बातों को देखने का और हैवी कमेंट करने का यही maths है। और इस पर क्वेश्चन कैसे आएगा? अरे दादा बहुत बढ़िया क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कल को किसी ने क्वेश्चन दे दिया कि two upon x less than one, no comment, हम नहीं कर सकते सर इसको, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई तो नहीं हो सकता सर, जब तक आप एक्स के बारे में नहीं बोलेंगे ना, मुश्किल है कहानी। फिर तो देखो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस ही आ सकते हैं। तो हमें जो रिजल्ट मिला ओवरऑल वो थोड़ा सा अपने आप में ठीक ठाक था, अपने आप में मजेदार था। अब क्योंकि ज्यादा समय खराब नहीं करेंगे, क्वेश्चंस भरपूर हमें देखने चाहिए, चीजें थोड़ी अच्छे पे काम करना चाहिए और थ्योरी थोड़ी सी और सटीक बनानी चाहिए, तो उसके लिए थोड़ा सा हमें आगे चलना पड़ेगा गुरु। अरे यार समझते नहीं है बात को आप, नहीं ये थोड़ा करना ही पड़ेगा महाराज। चलो चलते हैं आगे। तो आज का हमारा जो टारगेट है भाई, हमारा जो आज का टारगेट है, जो आज हम सीख के जाएंगे, जो आज हम एंजॉय करके जाएंगे, जो हम स्वाद लेके जाएंगे, जो हम स्वाद लेके जाएंगे दादा, जो हम स्वाद लेंगे बढ़िया सा, वो किसका डील करेंगे, किसको? इसको सर, रेंज प्रॉब्लम्स को। बहुत सारी रेंज को हम डील करने की बात करेंगे आज। और रेंज का एक और नाम होता है मैक्सिमा मिनिमा, वहां भी इसकी भरपूर जरूरत पड़ती है महाराज।
वाह यार सर, मैक्सिमा को कई बार ग्रेटेस्ट भी बोलते हैं, तो वहाँ भी इसकी जरूरत पड़ती है। मिनिमा को कई बार ना मिनिमम वैल्यू या, अ, एब्सोल्यूट मिनिमम, ये जो वर्ड है ना जितने भी हैं, वहाँ इनकी भरपूर जरूरत हमें पड़ने वाली है। तो आज का हमारा टारगेट रहेगा रेंज प्रॉब्लम्स को डील करना with the help of inequalities. जैसा कि मैंने बताया था कि मैं जरूर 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 आपको रेंज के बारे में बताऊँगा, आज ये दिन आ गया दादा। आज मैंने बताया था कि मैं पक्का आपसे मिलूँगा, तो हम अपने वादे पे उतर गए दादा। आ जाओ आगे देखते हैं। छोटी सी बात, दुनिया के लिए सबसे छोटा कॉन्सेप्ट, और इससे छोटा कुछ है भी नहीं। कहना नहीं साला ये क्या पढ़ाता है आदमी, इससे छोटा क्या ही हो सकता है धरती पे, कुछ नहीं हो सकता। लेकिन छोटी छोटी चीजों से ही दादा बात बन जाती, छोटी छोटी बूंदों से ही घड़ा भर जाता है। अरे यार देखते हैं सर कैसे घड़ा भरोगे आप। चलो दादा, और छोटा सा कमेंट है कि अगर आपको एक्स दे रखा है, और जब भी दादा एक्स मतलब दुनिया, एक्स मतलब कुछ भी नहीं सर, एक्स का मतलब तो बहुत कुछ होता है, ये आप गलत बात कर रहे हैं। नहीं, <laughs> एक्स मतलब कंप्लीट maths, एक्स एक अननोन है तो अननोन तो कुछ भी हो सकता है। ओके, जैसे अब इसमें कुछ छोटी छोटी कमेंट आपको करने हैं। जैसे बेटा मैंने कहा कि यदि एक्स की वैल्यू दो और एक के बीच में है तो एक्स स्क्वायर के बारे में बताइए, एक्स स्क्वायर कहां होगा? तो आपने कहा ठीक है सर, ये तो आसान है सर, स्ट्रेट फॉरवर्ड दादा, ये हो जाएगा अपने पास चार और ये हो जाएगा एक, ये लो, ठीक है सर, एक्स स्क्वायर के बारे में बता दिया हमने। अच्छा, मैंने कहा महाराज एक्स की वैल्यू माइनस टू से लेके माइनस वन के बीच में है, देन एक्स स्क्वायर के बारे में कमेंट करिए आप sir, straight forward, straight forward sir, minus एक और माइनस दो, देखो सर ये नंबर है अपने पास माइनस दो से माइनस एक, ये पूरे पोर्शन का स्क्वायर कर रहे हैं आप, तो माइनस दो का भी स्क्वायर करेंगे सर, मतलब हाँ थोड़ा ओपन है तो इसलिए, तो माइनस दो से जो आगे नंबर होगा माइनस का वन पॉइंट समथिंग नाइन के आसपास, उसका स्क्वायर चार के आसपास आएगा सर, तो हम कह सकते हैं इसकी मैक्स वैल्यू चार होगी और मिनिमम वैल्यू वन होगी इस इंटरवल में से। ओके, अच्छा दादा, अब मैंने आपसे कहा कि माइनस दो एक्स और तीन, देन बताओ x square, then x square बताओ सर, बहुत आसान, देखो ये जो नंबर है ना सर, ये माइनस दो है, ये तीन है, इसके बीच में से कोई भी नंबर उठाओ सर, आप माइनस दो उठाएँगे चार मिलेगा, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, बीच में जीरो भी आ रहा है सर, बीच में वन ही भी आएगा तो वन का स्क्वायर भी हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन भी आएगा सर, जीरो पॉइंट नाइन भी आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स भी आएगा। अच्छा, तो इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी सर और मैक्स वैल्यू ना नौ होगी। इन तीन बातों से आपको क्या सीखने को मिला? क्योंकि वाकई अब हम बहुत बढ़िया क्वेश्चन करने जा रहे हैं। इसी इनइक्वालिटी के दम पर मैं रेंज को एंटर कराऊँगा। आप सर सीखने को ये मिला, यहां पर जो हमें सीख मिलती है, हमें जो कमेंट करने की थोड़ी क्षमता मिल रही है वो ये है सर कि when x and y have same sign, देखो when x and y have same sign then straight forward square करने का, तो यहां हम बोल सकते हैं इन दोनों के लिए sir when when both end are of same sign, same sign, then straight forward square कीजिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड स्क्वायर कर दो आप, ठीक है सर। जब when inequality have zero, क्या आपकी इनइक्वलिटी में जीरो है? हाँ सर। क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? ऐड तो याद होगा। क्या आपकी इनइक्वलिटी में जीरो है? जी हाँ। Then think, then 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 सोचो महाराज, तब हमें सोचना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। क्या अगर इनइक्वलिटी में जीरो है, जैसे माइनस टू और तीन के बीच में जीरो आता है, तो सर मिनिमम वैल्यू हमेशा जीरो होगी, मिनिमम वैल्यू ऑलवेज जीरो होगी, एंड मैक्सिमम वैल्यू वो होगी सर जो इनकी बाउंड्री में सबसे ज्यादा आएगा, जैसे नौ और चार का ज्यादा नौ हो गया। अच्छा, तो तीन बातें, बहुत सारे क्वेश्चंस खत्म, बहुत सारी रेंज की प्रॉब्लम्स कंप्लीट। कैसे? अभी थोड़ा वेट करिए, आपके सामने चीजें आने वाली महाराज, ठीक है ना। जैसे किसी ने आपसे कहा कि भैया आपके पास एक फंक्शन है एफ और यहां पे दे रखा है साइन स्क्वायर एक्स माइनस का टू साइन एक्स और प्लस का नाइन, बताओ रेंज। ये लो, ये लो महाराज, ट्रिगो की एंट्री सीधी। यार ये सही है यार, कैसे करें इसको? मैंने बताया था ना कि हम प्रॉब्लम को छोटी-छोटी बातों की दम पर ही घसीट के ले जा सकते हैं। मिनिमम थ्योरी के दम पर क्वेश्चन कर सकते हैं, मिनिमम डेटा के दम पर क्वेश्चन करना ही चाहिए। ये maths कहता है। मैथमेटिक्स ज्यादा रटने के लिए अलाउ नहीं करता, रटो मत दादा, छोटी-छोटी चीजें समझ लो और क्वेश्चन कर दो। हाँ हो सकता है कई बार टाइम ज्यादा लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सर अभी कुछ दिन पहले की बात है कि आपने बताया था कि जब भी आपको किसी फंक्शन में क्वाड्रेटिक दिखे, चाहे वो साइन में हो, चाहे वो एक्स में हो, या एक्स स्क्वायर में हो, या टेन में हो, पी में हो, पी स्क्वायर में हो, पी की पावर थ्री माइनस वन में हो, सबसे पहला काम परफेक्ट स्क्वायर बनाने का, कंप्लीटिंग द स्क्वायर। हाँ याद है सर हमें। तो महाराज इसका कंप्लीटिंग द स्क्वायर करेंगे, f which is equal to, इसको मैं कह सकता हूं साइन एक्स माइनस वन का whole square plus eight. Is it true? बिल्कुल सर, वेल डिफाइंड, कोई दिक्कत नहीं है, बस हो गया। अब इनइक्वालिटी एंटर होगी महाराज पिक्चर में। Then what is the starter sir? क्योंकि हम जानते हैं, वी नो दैट सर, हम जानते हैं। अब दादा इसकी रेंज निकालनी है सर, थोड़ा मुश्किल है क्योंकि वेरिएबल में से कुछ घट रहा है, तो गड़बड़ है, कर सकते हैं काम। देखो सर, क्योंकि हम जानते हैं कि साइन की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में होती है, क्या ये बात सही है सर? ये तो सब जानते हैं, सब जानते हैं तो तुम भी जानते हो। और यदि ऐसा है, यदि ऐसा है तो बस this is your starter, this is your बिल्कुल फर्स्ट थॉट, की पॉइंट, की वर्ड कि ये लो महाराज, ये आपके सामने परोस दिया, अब आप कुछ भी करो। अब दादा इसी को उठाओ, तिगड़मबाजी करो, इसको तोड़ो फोड़ो, कुछ भी करो, दिमाग लगाओ, आपको ऐसी फोटो बनानी है। फोटो बनाने का महाराज बस रेंज खुद चल के आएगा कि ये लो महाराज हम आ गए आपके सामने। अरे दादा समझते नहीं है बात को। सर सबसे पहले इन्होंने माइनस वन किया है, तो माइनस वन किया है सर, तो माइनस वन हर तरफ कर दो, माइनस वन, वन माइनस वन, कोई दिक्कत नहीं सर, फिट है, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो अपने पास साइन माइनस वन ये चीज आ गई सर जीरो, और ये हो गया माइनस टू, कोई दिक्कत? साइन माइनस वन को थोड़ी देर के लिए मन में कैपिटल एक्स मान के चलो आप, तो देखो ऐसा ही पूछा है ना कैपिटल एक्स का स्क्वायर। अरे सही बात है सर, ये तो बिल्कुल सही कहा आपने। अगर थोड़ी देर के लिए लेट मैं कहूं कि sine minus one capital X है, तो देखो क्वेश्चन ऐसा हो गया कि कैपिटल एक्स की वैल्यू जीरो और माइनस टू के बीच में दे रखी है, देन आपसे एक्स स्क्वायर पूछा है। क्या हो गया ना इस्तेमाल कॉन्सेप्ट, मैंने बोला था। ओ हो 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 सर ऐसा कर सकते हैं क्योंकि सर साइन माइनस वन भी एक अननोन है, कैपिटल एक्स भी एक अननोन है, और छोटा अननोन थोड़ा अच्छा लगता है देखने में। ओके तो सर इस पे कमेंट कर सकते हैं, क्या दोनों एंड के साइन सेम हैं? हाँ सर सेम जैसे ही, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड कर सकते हो आप। तो सर यहां पर एक्स स्क्वायर की जो रेंज होगी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी सर, और मैक्सिमम वैल्यू चार होगी। क्या मैं कैपिटल एक्स को लौटा सकता हूं? बिल्कुल लौटाना ही पड़ेगा, लौटाइए साहब। तो ये अपने पास हो गया कितना sir, this is like a sine minus one का होल स्क्वायर, और ये जीरो से लेके चार के बीच में। पक्की बात सर, फोटो बनाने के लिए आठ की कमी रह गई, आठ और ऐड करना पड़ेगा हर तरफ, तो जीरो प्लस एट।
साइन माइनस वन का स्क्वायर प्लस एट, चार प्लस आठ, सर ये एफ बन गया। और महाराज गौर से देखो, स्वाद की अनुभूति होने वाली है। एफ की वैल्यू आठ से लेकर बारह के बीच में, दिस इज द रेंज। ये फायदा है उस इनइक्वालिटी का। ऐसा नहीं है कि एक्स और एक्स स्क्वायर पूछा, ऐसा नहीं है। हम दुनिया के किसी भी फंक्शन में, अब वो किसी भी चीज में ट्रिगो में दे रखा हो, सॉरी बाई मतलब स्क्वायर दे रखा हो, हम बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं और तुम्हारे सामने ही क्वेश्चन करेंगे। देखते जाओ। तो रेंज आ गई इसकी। सर इसका आंसर, इस मशीन का आंसर सबसे छोटा आंसर एट आएगा, सबसे बड़ा आंसर बारह आएगा। हाँ थोड़ा सा मैं ये जरूर कह देता हूं कि दादा अपन कैलकुलेशन करते समय छोटी मोटी मिस्टेक हो जाए तो माफ कर देने का। क्या सर आपको माफ नहीं करेंगे यार, आप तो सिखा रहे हैं, मजा आ रहा है, ठीक है, ओके। तो एक छोटी सी कहानी हमारी कवर हो गई और वाकई हमें थोड़ा वो चीज का स्वाद आ गया कि सर देखो रेंज पे कमेंट कैसे करा जा सकता है। नहीं सर थोड़ा डेंजर बना दो, बना देंगे डेंजर, थोड़ी प्रैक्टिस कर लो बस भाई, थोड़ी प्रैक्टिस कर लो। ये लो क्वेश्चन, छोटे छोटे क्वेश्चन देख लो, फिर डेंजर भी बना देंगे। कौन सी बड़ी तोप है यार, कुछ नहीं है यार। ये आदमी क्या बोलता रहता है, कुछ नहीं है रे, मैं अगेन कह रहा हूं, देखते जाओ बस आप। ये लो cos square x minus three cos x plus two, range बताओ। जैसा कि सर ने बताया सबसे पहला काम इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने का, और सर इतना तो हम करके ही मानेंगे। परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए सर आपने दो तीन बातें हमें जरूर बताई थी, क्योंकि हम समझदार हैं, क्योंकि हम पढ़े लिखे हैं, तो हमने उन बातों को लिख लिया है, और यदि लिख लिया है तो दादा हम बहुत अच्छे तरीके से उन पर कमेंट कर सकते हैं। आपने बताया था कि coefficient of x square must be one, यहां ऑलरेडी सर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, सर एक्स तो है ही नहीं पिक्चर में, मैंने बताया था दादा अननोन तो अननोन होता है, कॉस एक्स कह लो या एक्स कह लो। अच्छा ऐसा है क्या सर? हाँ तो दादा ये आ गया C square cos square minus दो का होना जरूरी है यहां पर कॉस, बीच में बैलेंस करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करूं कि तीन बन जाए। अरे सर कैसी बात कर रहे हो, तीन बटा दो से मल्टीप्लाई करने का, ये लो। अब सर फिर आपने बताया था कि मिडिल टर्म का स्क्वायर जोड़ना है, यानी कि सर नौ बटे चार जोड़ना है, बैलेंस करने के लिए माइनस नौ बटा चार और प्लस का दो। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है, ये लीजिए महाराज। तो सर ये आ गया कॉस माइनस तीन बटा दो का होल स्क्वायर। मैंने बताया था कि जब भी लाइफ में क्वाड्रेटिक दिखे सबसे पहला काम perfect square, completing the square. Question खुद चल के आएगा आपके पास, देखते जाओ। अब थोड़ा डेंजर करवा दो सर, इसी को डेंजर करवा दूंगा, गारंटी की बात है, बस थोड़ा देख लो आप, बस थोड़ा फैमिलियर हो लो। हाँ दादा इसको देखने का एक बार, सर माइनस का एक बटा चार बचेगा, तो this is like a F. Sir हमारा starter, we know that W K T, क्या सर स्टार्टर है कॉस, क्योंकि हम जानते हैं कॉस की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में होने का। छेड़ो, कुछ भी करो, गुणा करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, आपकी मर्जी, ऐसी फोटो बनानी है।
सॉरी, ऐसी फोटो बनानी है। कैसे बनाएंगे, कैसे बनाएंगे रे? अरे सर देखो, सबसे पहला काम उसने ना माइनस तीन बटा दो घटाया गया है, तो माइनस थ्री बाई टू सब में से करने का, तो minus one minus three by two cos minus three by two, या इक्वल लेके चलते हैं साथ में, ठीक है। उसके बाद sir one minus three by two ये लो, तो sir cos minus three by two आ गया अपने पास, ये आ गया सर माइनस का पांच बटा दो, और ये हो गया सर माइनस का हाफ। सर इसको मन में, मन में टी मानने का, मन में कैपिटल एक्स मानने का, ये क्वेश्चन ऐसा हो गया कि कैपिटल एक्स की वैल्यू माइनस पांच बटे दो से minus half capital X square. बताइए, ओ हो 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 सर बहुत आसान, बहुत आसान, बहुत आसान। ये लीजिए महाराज, ये बन गई बात। सर आपने बताया था इसके स्क्वायर की बात करेंगे सर हम, तो आपने बताया था कि क्या दोनों के साइन सेम हैं? बिल्कुल सेम है सर, हमें आपकी बात याद है सर। अगर सेम है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड स्क्वायर, पांच बटे दो का स्क्वायर पच्चीस बटा चार माइनस हाफ का स्क्वायर एक बटा चार, सबसे छोटी वैल्यू एक बटा चार होती है, और ये हो गया पच्चीस बटा चार। छोटी वैल्यू को लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं हमेशा, क्योंकि हमेशा जब भी मैथमेटिक्स का एक पैटर्न, एक स्टैंडर्ड है, जब भी आप क्वेश्चन देखेंगे, कुछ भी करेंगे, लेफ्ट टू राइट हमें देखना होता है। अच्छा अब सर थोड़ी सी कमी रह गई, बस देखो कहां है, ये रही कमी सर, माइनस एक बटा चार, बस थोड़ा सा मसाला और हल्का सा मसाला लगा दो सर, माइनस एक बटा चार घटा दो सब में से, तो एक बटा चार माइनस एक बटा चार, और सर ये हो गया cos minus three by two का square minus one by four, और सर ये पच्चीस बटा चार माइनस का एक बटा चार। पक्की बात सर, ये हो गया जीरो, और सर इसी चीज का नाम है एफ, और ये हो गया सर चौबीस बटा चार छह। क्या बात है, बात रेंज। तो हमने बता दिया कि दादा इसमें कुछ भी डालो मसाला, इसका जो आंसर है ना सबसे छोटा आंसर जीरो देगा, सबसे बड़ा आंसर छह देगा। That is the range, this is the range problem. नहीं स्वाद आ गया सर, स्वाद तो आ गया सर, ये बात तो सही है, बात तो बन गई। ये आदमी चिल्लाता बहुत है रे, <laughs> मजा आता है रे आपके साथ काम करने, जोश आता है गुरु। नहीं ठीक है सर, बन गई बात। क्या सर हम दो चार क्वेश्चन बढ़िया बना सकते हैं इस पर? क्यों नहीं बनाएंगे। अगेन थोड़ा समय की अभाव होते हुए हमें थोड़ा सा जल्दी जल्दी चलना पड़ेगा। हाँ सर इस पर थोड़े से बड़े क्वेश्चन बनाते हैं सर। कुछ लोग कहते हैं ना कि ये सब छोटी छोटी चीजें हैं, ये आदमी ने फालतू चिल्ला के आपको अरे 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 अरे, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता। <laughs> थोड़े अच्छे क्वेश्चन बनाते हैं। अभी तुम भी बना लोगे कि सर अब तो हम भी समझ गए। एक क्वेश्चन आपके लिए, this is like a enjoy daily जॉय, जैसे डीपीपी नहीं होती, इसको मैं डीजे बोलता हूं। इंजॉय करो, आप इसको करेंगे, परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे आराम से। ये आपका लाइक होमवर्क कह लो, डीजे कह लो, कुछ भी कह लो, ये आपके लिए दादा, ये आपके लिए महाराज, ट्राई करके लाना है। नहीं सर थोड़े से क्वेश्चन बना दो सर, बिल्कुल। अब देखते हैं कि हम कैसे कैसे क्वेश्चंस बना सकते हैं। जैसे सारों की लिस्ट बनाएंगे दादा, जिसके बारे में जानकारी है वैसे क्वेश्चन बनाइए आप। जैसे किसी ने कहा कि दादा रेंज बताओ, रेंज बताओ, पहला question आ, sir cos square minus का थ्री कॉस प्लस का नाइन, इसकी रेंज बताओ। ठीक है sir. Second question sir e to the power two x plus e की पावर एक्स माइनस का सिक्स, रेंज बताओ। अरे अलग है सर, थोड़ा अलग क्वेश्चन है। अरे लेकिन आप समझ गए सर रेंज, हाँ इसकी भी रेंज निकल सकती है दादा। लॉग एक्स का क्यूब प्लस लॉग एक्स का स्क्वायर, इसकी रेंज बताओ। ये क्या हो रहा है यार सर? अरे मैं कह रहा हूं ना डेंजर डेंजर क्वेश्चन बनाते हैं ताकि तुम्हारा सा थोड़ा सा जो है ना कि निकल जाए कि नहीं यार ये आदमी फालतू चिल्ला रहा है, बात करवा रहा है यार, छोटे छोटे क्वेश्चन करवा रहा है। छोटी चीजों पे काम करने का, बड़ी चीजों को तो ऐसे तोड़ देंगे हम, गारंटी है इस चीज की। छोटी चीजों को आराम से डील करने का, मैथमेटिक्स छोटी चीजों से ही मिलकर बना होता है। आगे चलते हैं। आ, सर टू की पावर माइनस एक्स प्लस टू की power two x plus minus six, इसका आंसर बताइए सर एक बार, देखते हैं। बड़ी हवाबाजी कर रहे हो आप। और, और हमने क्या पढ़ा है, ट्रिगो पढ़ी ली, ट्रिगो के क्वेश्चन डाल देते हैं थोड़े से, और मिक्सर डाल देते हैं पांच, मिक्सर अभी रहने देते हैं। हाँ ई हो गया, लॉग हो गया, और हमने क्या करा था अभी, ट्रिगो कर ली, तो ट्रिगो में ही ले सकते हैं। ये लो टेन स्क्वायर एक्स माइनस का टेन एक्स प्लस इलेवन, बताओ रेंज। देखो कितने क्वेश्चन बना रहा हूं मैं यार, छह क्वेश्चन तुम भी बना सकते हो सर, सेकंड बना लो। अरे हाँ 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 सर, हमारे ना कई बार वैसे वो सर ना ट्वेल्थ की क्लास भी डाल, ट्वेल्थ भी डाल दो, ट्वेल्थ भी डाल दो, ये लो बनाते जाओ क्वेश्चन आप। ये लो ग्रेटेस्ट इंटीजर का square minus greatest integer plus six, बनाओ रेंज, देखते हैं साला बनेगा कैसे नहीं। क्वेश्चन बना रहा हूं, आंसर भी एक लाइन में मिलेगा आपको, सिंगल लाइन के अंदर आंसर मिलेगा महाराज। मस्त आराम से पेन लेके बैठना और ईमानदारी से काम करना है, बस ये दादा मेरी थोड़ी सी आपसे अपेक्षा है। गारंटी मैं लेता हूं maths उंगलियों पे आएगा, ऐसे ऐसे हिसाब करोगे आप maths का। देखो दादा नेक्स्ट, ये लो sir three fractional part of x का square plus six fractional part of x plus seven, बताओ आंसर। बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे। और ये लो साइन इनवर्स एक्स का whole square plus कॉस इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर माइनस का नाइन। ये लो आंसर। तुम कहो वहाँ घुमा दूँ यार, इन सारों की रेंज निकाल सकता हूँ, पता है, सबकी रेंज निकाल सकता है ये। कैसे? अरे दादा ये जितने भी पैटर्न हैं ये सब क्वाड्रेटिक को फॉलो कर रहे हैं। दे इनकी डिग्री जो है ना दो है, इनको हम परफेक्ट स्क्वायर, ये, ये हमने कर ही लिया इस टाइप का क्वेश्चन। दादा ये भी देखो ई की पावर एक्स का स्क्वायर है, ये गौर से देखो आप, प्लस ई की पावर एक्स माइनस का six. Sir this is perfect square और इसको बनाना बहुत आसान है। सर इसको हम लिख सकते हैं ई की पावर एक्स प्लस एक बटा दो का होल स्क्वायर, एक बटा चार माइनस का एक बटा चार, तो ये आ जाएगा माइनस का छह चौक चौबीस माइनस का पच्चीस बटा चार। ये लो, क्या बेटा इसकी रेंज नहीं निकाल सकते हम? सर क्यों नहीं निकाल सकते, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। कैसी बात कर रहे हो आप, बहुत आसानी से, क्योंकि हमारा स्टार्टर बदल गया। यहाँ पर स्टार्टर कौन है सर? यहाँ पर स्टार्टर है ई की पावर एक्स। क्या आप जानते हैं ई की पावर एक्स के बारे में? सर क्यों नहीं जानते, बिल्कुल जानते हैं सर। ई की पावर एक्स एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और जो इस तरीके से बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है सर। ऐसे हमें याद है सर, ये माइनस इन्फिनिटी है, ये प्लस इन्फिनिटी है सर, हमें याद है। यानी कि सर ई की पावर एक्स की जो रेंज है ना, एक्स की वैल्यू कुछ भी डालो ये जीरो से बढ़ा देगा और मैक्सिमम वैल्यू इन्फिनिटी देगा। ये लो, तो दिस इज योर स्टार्टर, ये रहा आपका स्टार्टर। अब सर आप रेंज पे कमेंट करना बहुत आसान, सर प्लस टू दोनों तरफ ऐड करना पड़ेगा, फिर स्क्वायर करना पड़ेगा। प्लस टू करेंगे तो बेटा ये एक बटा चार हो जाएगा और ये एक ही पावर एक्स प्लस हाफ का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये इन्फिनिटी रहेगा। माइनस पच्चीस बटा चार घटाएँगे तो माइनस का छह हो जाएगा, ई की पावर एक्स प्लस हाफ, इसको बेटा अपन एफ कह देते हैं, है ना, और ये इन्फिनिटी रहेगा। तो देखो हमें पता लग गया भाई इस फंक्शन की जो रेंज आ रही है सबसे छोटी वैल्यू माइनस सिक्स है। मिनिमम वैल्यू हम कह सकते हैं कि एक्स की वैल्यू कुछ भी डालो आप, सबसे छोटा आंसर माइनस छह आएगा। देखा कलाकारी मजेदार नहीं, ठीक है सर, मतलब माइनस छह इन द सेंस माइनस छह से थोड़ा बड़ा है ना। तो देखा आपने किसी भी तरीके से सर इसको सर यहाँ से लॉग एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, खत्म कहानी। सर यहाँ से इसको सर हम पता कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे वन अपॉइंट टू की पावर एक्स, यार ये क्यूबिक बन जाएगा, ये भी डील हो जाएगा, ये टेन में क्वाड्रेटिक, ये भी डील। ये थोड़ा ट्वेल्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है रे सर, इंटीजर के बारे में जानते हैं, इसको ही फ्रैक्शनल पार्ट में तोड़ने का, और कुछ उसने रेंज वेंज दी होगी उससे भी हो जाएगा। फ्रैक्शनल पार्ट इसको भी हम परफेक्ट स्क्वायर में कर लेंगे और इसका स्टार्टर होगा ये वाला, क्योंकि फ्रैक्शनल पार्ट की वैल्यू वन और जीरो के बीच में होती है। दिस इज द स्टार्टर। अच्छा सर ये भी हो जाएगा, ये भी ट्वेल्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है। तो मैं तुमसे कह रहा था ना कि काम अपना हो सकता है छोटे से डेटा की दम पर, minimum theory, minimum data, done डना डन, मिनिमम डेटा काम डन, मिनिमम डेटा काम डन, मिनिमम डेटा काम डन।
काम डाउन, क्वेश्चन से बोलने का, ए डट जा रे, कर देंगे यार, हम एंजॉय करते हैं maths को। डीएसटी सर, सर तो हम बोलेंगे, आप, आप खुद ही बोल रहे हैं थोड़ा बहुत यार, कभी कभी। <laughs> नहीं ठीक है, आ जाओ महाराज एक बार। चलो अब इसी प्रोसेस को थोड़ा देखते हैं और ये सारे क्वेश्चंस आपको आइडिया लग गया कि हाँ सर इनमें परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे और स्टार्टर ढूंढना पड़ेगा कि हमारा स्टार्टर क्या है, स्टार्टर क्या है, स्टार्टर क्या है, देन अपनी बात बन जाएगी सर, फिर हम जो है ना कमेंट कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अगला पड़ाव, if x is given then 1 upon x, if x is given then 1 upon x। वाह, छोटी चीज है, नहीं रे, अगेन छोटी नहीं है, छोटी नहीं बोलने का, लाइट चीज है थोड़ी सी मानता हूं, लेकिन छोटे डेटा से इतने से maths के सारे क्वेश्चंस को खा जाएंगे हम। देखते हैं सर एक बार इस पे भी थोड़ी सी कुछ बातें, अ, हमें कर लेनी चाहिए, कुछ सीख वीक वाले पॉइंट, कुछ ऐसी बातें जो हमें थोड़ा लगता है कि हाँ सर इन पे थोड़ा चर्चा अपन कर सकते हैं और कुछ थोड़ी सी बातों पे हाँ डिस्कस किया जा सकता है। तो दादा, अ, सबसे पहला पॉइंट, यदि x की वैल्यू, x की वैल्यू बेटा 5 और 2 के बीच में है, देन वन अपॉन एक्स बताओ आप। सर वन अपॉन एक्स होगा, 5 का उल्टा एक बटा पांच हो जाएगा और ये एक बटा दो हो जाएगा सर। सेकंड, यदि x की वैल्यू 2 से बड़ी है देन वन अपॉन एक्स बताओ। सर कोई दिक्कत नहीं है, इसको पता है कैसे करेंगे, पहले इसको सर, अब सर आपने बताया था कि दो एंड होने चाहिए, एक एंड दूसरा एंड, इसमें दो एंड नहीं है, दूसरा एंड कौन है, ये आदमी कह रहा है 2 से बड़ा, तो 2 से बड़ा ढंग से लिखने का सर, इसको 2 से बड़ा इंफिनिटी से छोटा, ये लो अब हो जाएगा वन अपॉन एक्स के बारे में कमेंट। सर 2 का उल्टा हाफ और इंफिनिटी का उल्टा 0, क्योंकि आप जानते हैं बेटा कि वन अपॉन इन्फिनिटी होता है 0 के बराबर। नहीं सर बराबर नहीं होता, हाँ ये तो मैं भी जानता हूं बराबर नहीं होता, अप्रोच होता है which is very close to 0। भाई वन अपॉन बहुत बड़ा नंबर, वन अपॉन बीस crore, zero point zero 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 चलते रहो, दो अपॉन चालीस करोड़, जीरो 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 चलता रहेगा सर। तो one upon big number is very close to 0, finish. अच्छा दादा, तो सर हमें यहां से जो ऐसा समझ में आ रहा है, हम यहां से जो समझ पा रहे हैं सर, हमें सीख हाथों हाथ लिखने नहीं चाहिए, मजा इसी में है। सीख, स्वाद, स्वाद हमें हाथों हाथ चखना चाहिए। क्या स्वाद आ रहा है आपको महाराज, ये तीन टांग वाला आदमी क्या है सर? इफ both end, both ends are of same sign, same sign, दोनों का सेम साइन है। सर सेम क्यों बोल रहे हो, अभी तो आपने पॉजिटिव पे ही काम करा है ना सर। बेटा नेगेटिव पे क्या ही फर्क पड़ेगा, देख लो आप चाहो तो। सर थर्ड क्वेश्चन, एक्स की वैल्यू सर माइनस चार से लेके माइनस दो के बीच में वन अपॉन एक्स। सर बहुत आसान, ये लो, ये होगा माइनस हाफ से माइनस एक बटा चार से माइनस एक बटा दो। यानी sir when both ends are of same sign then solve by straight forward, forward, यानी कि एक्स का उल्टा करना है, वन अपॉन एक्स, वो सब कुछ। दो चीजें बहुत छोटी हैं सर, मजा तो अब आने वाला है, मजा तो आने, मजा तो अब आएगा। When inequality have zero, when आपके टूथपेस्ट में जब नमक है तब गड़बड़ है। <laughs> नहीं सर वो तो सही बोलते थे, यहाँ गड़बड़ है। When inequality, when equality has zero then गड़बड़, गड़बड़ झाला। कैसे कैसे? अरे महाराज देखिए आप, तो लगेगा कि हाँ बात बन रही है। देखो यदि मैंने x की वैल्यू यहाँ पर ले लेते हैं बेटा, यदि मैंने x की वैल्यू छह और माइनस तीन के बीच में ले ली, देन वन अपॉन एक्स। सोचने का महाराज जल्दबाजी नहीं, आराम से देखेंगे। यानी कि सर हमें मोटा मोटा आइडिया ये लग रहा है कि आपने जो रियल लाइन पर नंबर लिया है, एक तो माइनस तीन लिया है, चलो इसको क्लोज कर देते हैं, और सर एक छह लिया है पॉजिटिव। अब इसके बीच में सर आप ये कहना चाह रहे हैं कि कोई भी नंबर उठाइए और वन अपॉन एक्स की रेंज बताइए, यही तो कहना चाह रहे हैं सर आप? हाँ बिल्कुल मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि इसमें से कुछ भी आइटम उठाओ, इसमें से कुछ भी आइटम उठाओ और वन अपॉन एक्स की रेंज के बारे में कमेंट कर दो। सर ये हाँ हम बिल्कुल सर यही कहना चाह रहे हैं और बिल्कुल सर हम चाहते भी यही हैं। तो वन अपॉन एक्स की रेंज निकालते हैं सर हम, वन अपॉन एक्स की रेंज सर, वन अपॉन एक्स की रेंज, रेंज।
सर रेंज में कंटिन्यूटी होना जरूरी है क्या? सर ये कंटिन्यूटी क्या होता है बेटा? कई बार रेंज ऐसी भी होती है कि माइनस चार से लेके पाँच, सॉरी माइनस चार से लेके माइनस दो और दो से लेके आठ, ऐसा भी हो सकता है। हाँ बीच का पोर्शन ना आए तो सर यहाँ पर एक नंबर जीरो आएगा, पता है ये बहुत बड़ा गड़बड़ कर देगा सर। ये है सर समस्या, ये है प्रॉब्लम पॉइंट, प्रॉब्लम पॉइंट, ये सर प्रॉब्लम है यार, सही बात है, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है। कैसे? देखो सर पता है जीरो के राइट हैंड साइड में अगर आप गए, जैसे आपने नंबर लिया सर, अगर आप x की वैल्यू ले रहे हैं जीरो से बड़ा, और जीरो से बड़े का मतलब है zero point zero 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 six, और जैसे सर अपन उसको वन अपॉन एक्स करोगे आप, यानी वन अपॉन जीरो प्लस करेंगे, तो ये तो दुनिया जानती है कि इसका आंसर प्लस इन्फिनिटी आएगा। बात तो सही है यार। तो यानी कि सर वन अपॉन एक्स का आंसर इस केस में प्लस इन्फिनिटी आ रहा है, हाँ मैक्सिमम, तो, तो फिर मिनिमम माइनस इन्फिनिटी होगा। कैसे? अरे महाराज क्लियर दिख रहा है, इससे पीछे का नंबर क्या होगा सर? वो जस्ट होगा, यानी x की वैल्यू जब जीरो से छोटी लेंगे आप तो जीरो छोटी का मतलब है माइनस ऑटोमेटिक आगे आ जाएगा, तो zero point zero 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 seven और वन अपॉन एक्स करेंगे बेटा आप तो वन अपॉन जीरो माइनस करेंगे तो ये नंबर माइनस इन्फिनिटी की तरफ चला जाएगा। ये सही है। यानी कि सर वन अपॉन एक्स की रेंज थोड़ी गड़बड़ नहीं आ रही? यानी सर हम देखा जाए तो वन अपॉन एक्स की रेंज का ग्राफ, रेंज का ग्राफ देखने का दादा, जब इनइक्वलिटी में जीरो है तब गड़बड़ झाला, गड़बड़ हो गया रे महाराज, और गड़बड़ हो गया तो फिर आदमी डर गया कि ओ हो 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 कैसे करे काम, कैसे देखा जाए। सर एक काम करते हैं, यानी सर ये इसकी लाइन है, आंसर सर माइनस इन्फिनिटी भी मिल रहा है इसको और प्लस इन्फिनिटी भी मिल रहा है। अब बीच में से क्या क्या होगा सर पता नहीं यार। मिनिमम वैल्यू माइनस इन्फिनिटी आ रही है और मैक्सिमम वैल्यू प्लस इन्फिनिटी आ रही है, सर गड़बड़ हो गया सर। अच्छा सर पता है जब जीरो से जैसे ही सर आगे जाएंगे हम, जैसे वन भी आएगा तो वन का उल्टा वन अपॉन वन, टू का उल्टा वन बाई टू, थ्री का उल्टा वन बाई थ्री, सिक्स का उल्टा वन अपॉन सिक्स, ऐसे कुछ होगा क्या सर? सिक्स का उल्टा वन अपॉन सिक्स, यानी कि सर मुझे ऐसा लगता है कि वन अपॉन सिक्स से स्टार्ट होगा ये कहानी। देखो पॉजिटिव में देखो सिक्स का उल्टा one upon six, one upon two भी आगे मिल जाएगा, वन अपॉन थ्री आगे मिल जाएगा, वन अपॉन जो भी नंबर है सारे आगे मिल जाएंगे। देखो जीरो टू वन का जो गेम था, जीरो टू वन का जो गेम था वो हमने इसमें कवर कर लिया प्लस इन्फिनिटी की तरफ, तो वन अपॉन सिक्स आ गया। अच्छा दादा अब माइनस थ्री के लिए क्या करें सर अपन, तो यहां पर माइनस इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, यहां माइनस वन और minus half minus one by three. यार ये हो क्या रहा है, यानी कि सर ऐसा मतलब हमें लग रहा है कि यहां पर ऐसा कुछ आएगा माइनस वन बाई थ्री। तो देखो ये आंसर मुझे लगता है आना चाहिए इतना, हमें थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि हाँ बात बन सकती है सर। देखो अच्छा सर इसके दो पोर्शन नहीं बना सकते क्या? हाँ बना सकते हैं, थोड़ा हम जजमेंट दे रहे हैं, फिर काम सेट अपना, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर डरने की जरूरत नहीं है महाराज। सर जजमेंट नहीं दे सकते क्या? एक जीरो से बड़ा ले लो, एक जीरो छोटा ले लो। जब जीरो से बड़ा लेंगे सर हम तो जीरो टू सिक्स पे काम करना पड़ेगा, और जीरो टू सिक्स का हो जाएगा one by six to infinity. बहुत बढ़िया, सही आ रहा है। और सर जीरो छोटा लेंगे तो माइनस तीन से लेके जीरो के बीच में लेना पड़ेगा, माइनस तीन का वन बाई थ्री हो जाएगा, उसका माइनस इन्फिनिटी। बिल्कुल सही है sir, this is the answer. तो वन अपॉन एक्स की जो रेंज आ रही है बेटा यहाँ पर, ये आ रहा है माइनस इन्फिनिटी से लेकर minus one upon three close union one upon six से लेके इन्फिनिटी। फिर सर कुछ नहीं रे, अगर दोनों का सेम साइन है बाउंड्रीज का, फिर अरे यार सर आपने बताया तो था, फिर कुछ नहीं करना, वहां पर एक गेम खेलना है। क्या करना है? स्ट्रेट फॉरवर्ड। अगर साइन में इनइक्वलिटी में जीरो है देन प्रॉब्लम है, तो क्यों ना इनइक्वलिटी वाली प्रॉब्लम्स को थोड़ा सा और सॉल्व कर लिया जाए। बिल्कुल सर। अब सर पता है कुछ नहीं करना, अब कुछ नहीं करना सर, ये लो हमें एक्स की वैल्यू जो है ना सर पांच से लेकर माइनस दो के बीच में दे रखी है, तो वन अपॉन एक्स की रेंज बताओ सर। बहुत आसान, पता है सर आपको क्या करना है? जब इसमें जीरो है, क्या इसमें जीरो है? क्या इसके अंदर जीरो बिलोंग कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है सर। तो सबसे पहले माइनस इन्फिनिटी और प्लस इन्फिनिटी ये ड्रॉ करने का, पांच का उल्टा एक बटा पांच, माइनस दो का उल्टा माइनस का हाफ, ये आपका आंसर होगा। ये लो, ये वाला portion, this is the answer. यानी कि सर माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस हाफ यूनियन एक बटा पांच से इन्फिनिटी, खत्म कहानी। सही है दादा यहां तक? हाँ सर ठीक है, बन रही है बात। सर किसी ने ऐसा बोल दिया कि सॉल्व एक्स की वैल्यू जो है ना तीन से छोटी है, देन कैसे सॉल्व करेंगे? बेटा इसमें दो बाउंड्री नहीं है, तो ठीक है सर दो बाउंड्री लाना आसान है। ये लो एक्स की वैल्यू सर तीन से छोटी है और सबसे छोटी वैल्यू माइनस इन्फिनिटी होगी, ये बात तो सही है यहाँ पर। हाँ बिल्कुल सही बात है सर।
अगर ऐसा है तो वाकई बिल्कुल ठीक है सर, इसमें तो कुछ भी गलत नहीं है। अगर कुछ भी गलत नहीं है तो हाँ सर इस पे तो कमेंट कर सकते हैं हम। फिर क्योंकि इसमें जीरो है, क्या इसमें नमक है? सर नमक तो है, क्योंकि जीरो है, जीरो मतलब नमक, नमक है तो सर ये लो लाइन खींचो सर, माइनस इन्फिनिटी वाला गेम खेलने का और प्लस इन्फिनिटी वाला गेम खेलने का। फिर सो जो बाउंड्रीज है ना सर, ये जो बाउंड्रीज हैं, ये जो बाउंड्रीज है इनका उल्टा कर दो, तीन का उल्टा एक बटा तीन, तो सर एक पोर्शन तो ये हो गया पूरा। वाह, माइनस इन्फिनिटी का उल्टा जीरो, क्योंकि one upon infinity zero, zero, ये लो साहब, यानी वन अपॉन एक्स का आंसर यहां पर आ जाएगा minus infinity to zero union एक बटा तीन से लेके इन्फिनिटी, ये लो भैया सर ठीक है, तो खत्म, देखो बन गई बात, राइट। तो ऐसे कर सकते हैं हम कमेंट। तो दो बातें आपको याद रखनी है सर, फाइनल ओवरऑल जो सीख हमें मिली वो यह सीख मिली सर कि अगर दोनों के साइन सेम है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड, किसी भी इनइक्वालिटी में जीरो है तो सोचना पड़ेगा महाराज की मौत की क्वेश्चन की। अच्छा समझ में आ रहा है सर थोड़ा थोड़ा, है ना, बन तो रही है बात, हाँ बिल्कुल बननी भी चाहिए महाराज। आगे चलते हैं एक बार सर, इसके क्वेश्चंस कैसे होंगे? बिल्कुल अगर हमें इतना समझ में आ गया तो क्वेश्चंस आसान, जैसे one upon x square plus two की रेंज बताइए। अब इसकी रेंज पे कमेंट कर पाना वाकई हमारे लिए आसान है, हम इस पे कमेंट कर सकते हैं और बहुत आसानी से कर सकते हैं। कैसे सर? क्योंकि ये वन अपॉन फोटो जैसा दिख रहा है सर, हमें नहीं पता नीचे क्या है, ये मुझे वन अपॉन फोटो दिख रहा है पीएच, और अगर वन अपॉन फोटो दिख रहा है तो हम जानते हैं कि फोटो दिया है तो वन अपॉन फोटो क्या होगा। सर ये लाइट क्वेश्चन है, वी नो दैट स्टार्टर सर, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस टू की सबसे बड़ी वैल्यू इन्फिनिटी होगी और सबसे छोटी वैल्यू सर टू होगी। This is the starter. अच्छा सर इसको थोड़ी सी देर के लिए कैपिटल एक्स मान लो, अगर कैपिटल एक्स मान लेंगे तो महाराज ये दो से लेके इन्फिनिटी हो जाएगा और आपसे वन अपॉन एक्स के बारे में पूछा है, ओ डायरेक्ट वहीं से आया है, डायरेक्ट वहीं से आया है सर। इसका आंसर वाकई आसान है, ये हो जाएगा सर, क्योंकि ये दोनों के सेम साइन है, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, इनइक्वालिटी में जीरो नहीं है, नमक नहीं है, नमक नहीं है तो गड़बड़ है, नहीं नमक नहीं है तो सही है, उल्टा सीन है, अरे अरे हाँ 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 ठीक है। तो वन अपॉन एक्स के बारे में बोलना अब थोड़ा आसान है सर, स्ट्रेट फॉरवर्ड, इन्फिनिटी का उल्टा जीरो, दो का उल्टा हाफ, ये आंसर आएगा सर इसका। लो यहाँ क्लोज है तो सर वन अपॉन एक्स क्या था सर, वन अपॉन एक्स था one upon x square plus two. तो हमने बहुत चतुराई से ये बता दिया कि महाराज इसकी जो रेंज आ रही है वो जीरो से लेके हाफ आ रही है।
नहीं सर ये सही लग रहा है सर, पता है बहुत सही लग रहा है। क्यों लग रहा है ना, बहुत छोटी चीज से, मिनिमम डेटा से हम बहुत सारे अच्छे क्वेश्चन कर पा रहे हैं। मतलब बात बिल्कुल डन हो गई, अब डरने की जरूरत ही नहीं है। अब तो क्वेश्चन देखते जाओ आप, दो बातें, दो छोटी छोटी बातें और कहानी कंप्लीट। ठीक है, अच्छा ये लो, क्या फर्क पड़ रहा है सर, हो सकता है इसमें दोनों चीजें इस्तेमाल करवा रहा हो। बिल्कुल सर, इसको दस कर लो, लो दस कर लेते हैं, दस अपॉन कुछ दिया है। अब सर देखो, सबसे पहला काम आपने बताया था कि परफेक्ट स्क्वायर यानी क्वाड्रेटिक दिखे परफेक्ट स्क्वायर बना लो, यानी कि सर हम जानते हैं कि x square minus four x plus one को मैं परफेक्ट स्क्वायर बना के ऐसा लिख सकता हूं, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस का तीन लिख सकता हूं क्या सर? क्यों नहीं, क्यों नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो ये क्वेश्चन हमारा पता है ऐसा हो गया कि वन अपॉन एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन, अरे ऐसा नहीं रे, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन। अब इस पे कमेंट कर पाना वाकई आसान है, कैसे देखते जाओ दादा आप। स्टार्टर, स्टार्टर, स्टार्टर क्या है रे, स्टार्टर क्या है खाने में, क्या है, क्या है महाराज, कैसे बताओगे? आ, सबसे पहले सर हमें जो है ना, मुझे इसकी रेंज निकालनी पड़ेगी, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर और ये सब थोड़ा सा, देन हमारी कहानी थोड़ी बन पाएगी। अरे बिल्कुल, ये देखो, क्योंकि हम जानते हैं कि सर एक्स माइनस टू किसी भी चीज का होल स्क्वायर, नॉट किसी भी चीज का, स्पेशली एक्स का, इस चीज का होल स्क्वायर सबसे छोटी वैल्यू जो आएगी, सबसे बड़ी वैल्यू जो आएगी बेटा इसकी सर इन्फिनिटी आएगी, और सबसे छोटी वैल्यू आएगी जीरो सर, जब एक्स की वैल्यू टू होगी। ये लो zero, this is the starter. Sir तीन घटा दो तो सर माइनस तीन, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस तीन, और इन्फिनिटी में से घटेगा तो क्या ही फर्क पड़ेगा, समुद्र में से एक बाल्टी पानी निकाल लो, क्या फर्क पड़ेगा? नहीं सर एक बाल्टी कम हो जाएगा <laughs> है ना, ठीक है, तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा इन्फिनिटी में तीन घटेगा तो। अच्छा सर ये एक सेकंड, पता है ये क्वेश्चन थोड़ा सा हमें बढ़िया लग रहा है सर, क्यों बढ़िया क्यों लग रहा है दादा? बढ़िया इसलिए लग रहा है कि इस चीज को थोड़ी देर के लिए बक्सा या बादल समझने का या कैपिटल एक्स समझने का आपका क्वेश्चन हो गया। When capital X is given, one upon x के बारे में बताइए। ओ वाह, यानी सर ये क्वेश्चन ऐसा हो गया, इसको थोड़ी देर के लिए दिमाग में, मैं अभी तो यहां लिख देता हूं लेकिन दिमाग में आपको लेके चलना है, कैपिटल एक्स की वैल्यू माइनस तीन से इन्फिनिटी, और देखो टेन अपॉन एक्स के बारे में पूछा है तो सबसे पहले वन अपॉन एक्स के बारे में निकाल लो, दस से मल्टीप्लाई कर देना। नहीं सही है सर। क्या इसमें जीरो है? क्या इसमें जीरो है सर? बिल्कुल है, बिल्कुल है, तो फिर तो और आसान सर, ये बन गई लाइन वन अपॉन एक्स वाली, यहां माइनस इन्फिनिटी, यहां प्लस इन्फिनिटी।
सर माइनस तीन का उल्टा सर माइनस एक बटा तीन, इन्फिनिटी का उल्टा जीरो, तो सर ये आंसर आने चाहिए। तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू ये आ गई, क्योंकि दस से मल्टीप्लाई करवा रहा है, क्योंकि दस से मल्टीप्लाई करवा रहा है तो इसकी रेंज आ जाएगी माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस का ten by three close union, zero का मल्टीप्लाई दस में करेंगे जीरो ही रहेगा और ये इन्फिनिटी ही रहेगा। ये लो साहब, दिस इज द रेंज। देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन, कितना मजेदार क्वेश्चन, ये मजा आ गया, मतलब स्वाद आ गया कहानी देखकर दादा कि हाँ बात बन गई यार, वाकई अपने आप में मजेदार कॉन्सेप्ट। देखा आपने, इतनी गंदी सी चीज की रेंज निकाल दी आपने with the help of inequality. मन को बड़ा बनाओ, मन को फोटो के नजरिए से देखना स्टार्ट करो कि यार ये एक्सप्रेशन है, फोटो है बस, ये खत्म कहानी, इसको एक्स स्क्वायर है वो सब नहीं करने का। अच्छा ये लो, देखो सर अब हम आना समझ गए सर, देखो आपकी कहानी सर हमें समझ में आ गई कि आप क्या कहना चाह रहे हो। ये सर वैसा ही है, ये वन अपॉन है सर, हम जानते हैं स्टार्टर साइन के बारे में सर, साइन की वैल्यू वन और माइनस वन के बीच में इक्वल भी लगा दो सर, पांच से मल्टीप्लाई करने का तो माइनस पांच, क्यों? क्योंकि मुझे ऐसी तस्वीर बनानी है, माइनस पांच, फाइव साइन और ये पांच, बहुत सही सर। माइनस सिक्स और किया है उसने तो माइनस का ग्यारह और ये five sine x minus six और माइनस पांच में से पांच में से दादा आपका छह जाएगा तो माइनस का वन बचेगा। गौर से देखना, ये क्वेश्चन ऐसा ही हो गया, इसको मन में कैपिटल एक्स मानने का, तो आपको कैपिटल एक्स गिवन है और वन अपॉन कैपिटल एक्स पूछा है। अरे सर मजा, ये तो वाकई मजेदार हो गया। और इसकी रेंज निकालना तो और आसान, दिस बिलोंग्स टू, सर पता है यहां पर दोनों सेम साइन है, ये भी नेगेटिव ये भी नेगेटिव, दोनों बाउंड्री को देखने का। अगर सर दोनों बाउंड्री नहीं है तो दूसरी बाउंड्री लाने का, कैसे लाएंगे सर? जैसे एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन टू तो अगला इंफिनिटी होगा। हाँ। सर उल्टा कर दो बस, तो माइनस ग्यारह का उल्टा होगा सर माइनस वन अपॉन ग्यारह, यानी माइनस वन का उल्टा माइनस वन और इसका माइनस वन अपॉन इलेवन। ये लो सर इसकी रेंज आ गई। देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन, कितना मजेदार क्वेश्चन। अब इसी क्वेश्चन को अगर मैं थोड़ा डरावना बनाऊं, किसी ने कहा कि इसका जीआईएफ बता दो, हो गया क्वेश्चन डन, बन गया ट्वेल्थ, हो गया स्टैंडर्ड ऑर्डर दिया। फिर उसका फ्रैक्शनल बता दो सर, वो तो वैसे ही जीरो आएगा।
maths को दादा उंगलियों पर लेके आने का, maths को लाइट करने का, देन आप खुश हो जाओगे, देन आपकी बात बन जाएगी। ये चीज दिमाग में डाल लो आप। चीजों को जब तक आप अच्छे तरीके से स्वाद के साथ डील नहीं करेंगे, बात नहीं बनेगी महाराज, नहीं बनेगी। मुस्कुराते रहिए, काम सेट होता रहेगा आपका, दिक्कत कुछ भी नहीं है। आइए आगे चलते हैं कुछ। सर ये क्वेश्चन हम करेंगे, वैसे सर इस इनइक्वालिटी में जीरो नहीं था, जीरो होता तो अलग ही मजा था। इसको हम करेंगे सर, भले ही ट्रिगो है, पता हम ट्रिगो पर भी कमेंट कर पा रहे हैं, मतलब हल्की हल्की ट्रिगो हमारे कंट्रोल में आ गई, हमारे कंट्रोल में ट्रिगो हमें दिख रही है। नहीं ये तो है सर, मानना पड़ेगा गुरु, नहीं थोड़ा रेंज वाली चीजों पर तो हम काम कर ही पा रहे हैं। ठीक है महाराज, तो सर क्यों ना थोड़े से और क्वेश्चंस बनाए जाएं। बना सकते हो बिल्कुल, क्यों नहीं बना सकते, आप भी बना सकते हो। ऑथर बनिए, ऑथर बनिए महाराज, ऑथर बनने में एक अलग ही मजा है। अच्छा सर बनाइए क्वेश्चन। तो सम क्वेश्चंस फॉर यू है ना, some questions for DJ for homework. क्या तो वन अपॉन रेंज निकाल के लानी है सबकी। मैं छोटे छोटे क्वेश्चन दूंगा आपको, ठीक है, छोटे छोटे क्वेश्चन, ज्यादा नहीं बस दादा। One upon fractional part of x plus six, range निकाल के लानी है। पहला क्वेश्चन, हाँ। दूसरा question sir, one upon fractional part of x square plus six fractional part of x minus का सिक्स। और मैं थोड़ा डेंजर बना रहा हूं, जितना बना सकते हैं। ऑथर बनो रे, ऑथर बनो। Sir one upon sine inverse, अरे ये क्या दे दिया आपने, सिक्स साइन इनवर्स, ये इसका होल स्क्वायर है, ठीक है। ये लो, इसकी रेंज बताओ। तीन क्वेश्चन ही हो गए थोड़े डेंजर वाले। इनके लिए अब डरने की जरूरत नहीं है, साइन इनवर्स के बारे में पता होना जरूरी है, देन आप इस क्वेश्चन को कर लोगे। सर फ्रैक्शनल पार्ट के बारे में पता होना जरूरी है, देन आप कर लोगे। हाँ, ठीक है sir. Fourth question, one upon e to the power का होल स्क्वायर माइनस का सिक्स, रेंज बतानी है। Fifth question sir, greatest integer of e to the power x का होल स्क्वायर माइनस का सिक्स ई की पावर एक्स प्लस नाइन।
है ना, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर है, हाँ, जो आपको बताना है, या हो सकता है ज्यादा आंसर भी आ जाए, वो आपको बताना है। छठवां क्वेश्चन, मैं थोड़ा जानबूझ के डेंजर बना रहा हूं, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि इस छोटी सी थ्योरी से हम इन बड़े-बड़े क्वेश्चंस को खा सकते हैं दादा। यही maths है, यही maths सिखाता है हमें, वो यही maths बताता है हमें। इतना हो गया काम सेट, ठीक है बेटा। तो आगे भी बहुत सारे क्वेश्चंस हम बना सकते हैं। लॉग बॉग भी पिक्चर में ले आओ। ये लो सर, इसकी रेंज बताओ सर आप, थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन देता हूं आपको। लॉग एक्स बेस टेन है plus one upon a to the power x square plus one, ये लो सर, इसकी रेंज निकाल सकते हैं हम, मतलब बता सकते हैं। कैसी बात कर रहे हो आप, थोड़ा मतलब फील नहीं आ रही सर, बता सकते हो। मैं सिर्फ आपका डर निकालने की कोशिश कर रहा हूं। इन आप ये अभी यहां नहीं बता सकते, जब आप ट्वेल्थ क्लास में आएंगे, जब ट्वेल्थ के बारे में पढ़ेंगे ना, अगर आपको इन फंक्शंस के बारे में जानकारी है, इस छोटी सी बात से x given x square, x given one upon x, बहुत आसानी से काम किया जा सकता है। ठीक है सर, अगली पहेली इसकी, ये सब करके लाने हैं आपको, अगर कर पाए तो, नहीं कर पाए तो अपन है, कोई दिक्कत वाली बात। Inequalities in two variable, two variable, two variable का मतलब हो गया बेटा सीधा सीधा स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन। जैसे, जैसे दादा मैंने आपसे कहा two x minus three y plus का six which is equal to zero, what it represent sir? This is a straight line sir. इसको हम बोलते हैं linear inequalities या लीनियर इक्वेशन। अभी इसको बोलेंगे लीनियर इक्वेशन। सर लीनियर कैसे? सर एक्स की पावर है ना, एक्स की पावर, एक्स का पीडब्ल्यू वन होना चाहिए, कंपलसरी है। सर वाई का पीडब्ल्यू पावर <laughs> वाला ये भी वन होना चाहिए, और इनके आगे पीछे सब कांस्टेंट्स होने चाहिए और सब कांस्टेंट्स दिखने चाहिए। बस ये फोटो है इसकी, ये फोटो इसका तरीका है इसके बारे में। जैसे दादा, अ, जैसे किसी ने कहा ए स्क्वायर एक्स माइनस का सिक्स वाई प्लस का nine which is equal to zero, what it represent sir? This is the linear equation in x and y. Sir A square क्या है? तो जब तक आप ए को नहीं पूछेंगे भैया ए जो है ना हमारा यहाँ पर कांस्टेंट है, देन ये ठीक है, खत्म। तो इसकी फॉर्म क्या है, इसकी फॉर्म क्या है, फॉर्म क्या है, इसका तरीका क्या है सर? कुछ जो कि कांस्टेंट आना चाहिए, रियल वैल्यू होना चाहिए, रियल वैल्यू होना चाहिए इनटू एक्स प्लस कुछ इनटू वाई और प्लस ट्राइंगल यहां भी कुछ which is equal to zero, ये सब रियल वैल्यूज होनी चाहिए। तो this is like a linear inequalities. ठीक है दादा, यहां तक। इसमें क्या सीन है सर? इसमें कुछ नहीं है रे। जैसे बेटा इसका ग्राफ बनाओ एक बार आप, प्लॉट दी ग्राफ या draw the straight line, draw the straight line.
कैसे करेंगे sir? Two x minus three y plus six which is equal to zero. Sir बहुत आसान, ये लो। सबसे पहले अगर ये स्ट्रेट लाइन वाई एक्सिस को कट करेगी, जब ये वाई एक्सिस को कट करने जाएगी तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो, तो एक्स की वैल्यू जीरो, तो वाई यहां से सर आ गया अपने पास टू, तो ये जीरो कॉमा टू पॉइंट से निकलेगी सर यहां से, ये लो। और जब ये लाइन एक्स एक्सिस को कट करेगी तो वाई कोऑर्डिनेट जीरो, तो एक्स की वैल्यू तीन, तीन कॉमा जीरो यहां पर होगा। तो दिस इज द लाइन, ये स्ट्रेट लाइन है आपकी बस। अब इसमें इनइक्वलिटीज कैसे बन सकती हैं बेटा, इनइक्वलिटीज कैसे बन सकती हैं इसमें, इनइक्वलिटीज कैसे बन सकती हैं? जैसे किसी ने कहा कि ड्रॉ और sketch, sketch the graph of two x minus six y plus का twelve greater than equal to zero, ऐसा दे दिया। This is like inequality, sketch करो इसका ग्राफ। तो सबसे पहला काम आपको कुछ नहीं करना बेटा, है ना? क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, सबसे पहला काम कुछ नहीं करना, सबसे पहला काम ये करना है कि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। ये टू एक्स माइनस का six y plus twelve which is equal to zero, ये ड्रॉ करनी है दादा आपको। और अगर ये ड्रॉ कर ली तो अपनी कहानी सेट। जब ये एक्स एक्सिस को कट करेगी तो वाई जीरो, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस छह, तो माइनस छह कॉमा जीरो से ही लाइन निकलेगी सर। ये लो, जब वाई एक्सिस को कट करेगी तो एक्स की वैल्यू जीरो, तो वाई आ गया टू, तो जीरो कॉमा टू सर यहां पर। और ये लाइन जो है ना सर इस तरीके से निकल जाएगी, ये लाइन सर इस तरीके से निकल जाएगी। दोनों पॉइंट को जोड़ दो बेटा आप, तो this is the straight line. अब क्योंकि बेटा इसने इनइक्वलिटी दे रखी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, तो मुझे बताइए आप कि इसमें क्या जीरो कॉमा जीरो सेटिस्फाई हो रहा है? सर चेक करते हैं, जीरो माइनस जीरो प्लस बारह ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, यानी कि बारह greater than equal to zero, यानी this is true statement sir हो रहा है। तो हमें वो सब देखो, इस स्ट्रेट लाइन ने इस पूरे एक्स वाई प्लेन को कितने भागों में बांट दिया सर? दो पोर्शन में, एक लाइन के नीचे एक लाइन के ऊपर। तो कौन सा पोर्शन सेलेक्ट होगा यहां पर सर? जिसमें जीरो जीरो लाई कर रहा है, तो जीरो जीरो यहां लाई कर रहा है, तो ये सब पूरा पोर्शन आ जाएगा। बस ये स्केच हो गया ग्राफ इसका खत्म, नीचे तक पूरा। ठीक है दादा, तो बस खत्म कहानी, इससे ज्यादा क्या ही करेगा कोई आदमी। अब कुछ क्वेश्चंस आपको फटाफट फटाफट करके लाने हैं, ठीक है ना। स्केच